घर में उगाई सबजियां और फल खाने में जो खुशी मिलती है उसे सिर्फ वही जान सकते हैं जो इसे उगाते हैं अपने घर के आंगन में, छत पर, बालकनी में आप छोटे-छोटे गमलों में बहुत सारी सबजियां उगा सकते हैं जैसे कि बहंगन, बहंगन एक पौधे के अंदर आठ से दस आ जाते हैं अब ये देखिए मैंने बहंगन उगाई हुए हैं, इतने बहंगन लगे हैं करीबन पचास-साठ बहंगन पंदरा पौधे हैं और एक पौधे ने ऐसे भरपूर फल दिये हैं कि भारी-भारी गोल, ताजे बहंगन और इतने स्वादिष्ट घर का पानी, घर की बनी खाद और उसके बाद जो इसका स्वाद बहंगन का वो आप बस खाते ही रह जाएं ऐसे मकमली और मक्खनी बैंगन और जब इन सबजियों को आप उगाते हैं तो इनमें आपको कोई बहनत नहीं करनी पड़ती हैं बस पानी देना है और घर की ही जो बेकार हो गई चीज़ी हैं जैसे कि चाय की पत्ती या और सबजियों के छिलके उनकी खाद बना कर डाल दे और आप अपने ही घर में पाएंगे बहुत सारी स्वादिष्ट सबजिया और सबसे अधिक और कहने का अब देख रहे हैं आपक कि एक एक पौधे में कितने बहंगन लगे हैं और हम इनको खाकर बोर नहीं हुए हैं क्योंकि इनका स्वाध ही इतना है अब बहंगन के साथ आप देखिए एक नेमबू के पौधे भी लगे हैं उस पर फिर कभी बात करेंगे पर मैं ये दिखा रहा हूं कि गमले के अंदर भी एक पौधा तीन फुट का हो चुका है एक एक पौधा और देखी कैसे गुच्छों में अंदर बहंगन लगे हैं तो आप भी कोशिश कीजिए अपने घर में पुरानी कोई भी डबबा हो बाल्टी हो उसको भी आप गमले के तरह इस्तिमाल कर सकते हैं और बहंगन के द झाल